पोकेमोन होरीजन्स एपिसोड वन काफी जल्दी आने वाला है काफी जल्दी क्या सिर्फ वो सिर्फ दो दिन के अंदर 14 एप्रिल को तुम्हें ये दिखने वाला है वो भी एक गंटे का स्पेसल एपिसोड तो डेफिनेटली इसकी नई शुरुआत होने वाली है और हाँ मैं चैनल पर थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट कर रहा था अब हम वापस पुराने वाले आउतार में आजुके हैं सब्सक्राइब के साथ सुरू करते हैं तो सबसे पहले इस एपिसोड दोगा नाम होने वाला है इनेट अफ द गिगनिग ताइडल से तुम लोग समझ गए होंगे यह एपिसोड जो है रिवॉल्ट करने वाला है फोकस करने वाला है रिको की जर्णी के ऊपर तो हाँ, इसकी समरी में लिखा गया है रिको, एक गल्फ फ्रॉम दिपाल्डिया रिजन हैज एन्रॉल्ड एड़ सेकी अकेडमी यानि कि एक बॉर्डिंग स्कूल है जहां पर अपनी जो बंदी है ना मेजी बंदी रिको वो आने वाली है यानि कि डेफिनेटली एसकेडम को इससे कुछ सेखना चाहिए मतला पढ़ाई भी करनी पड़ती है स्कूल भी जाना पड़ता है ऐसे ने कि एनिमे को छोड़के चले जाए हैस्टेग दुख बट कोई ना, ये कैसा बोर्डिंग स्कूल है कि कैंडूरीजन में है और ये इंडीगो लीग से रिलेटेड है कि यार रिको के उपर बेज इंडीगो लीगव का प्रूपकेडव कैजम नहीं है असको gift में मिली थी जब उसने बहुत सारे काड जो है पॉस्ट किये थी इंडीगो लीड़कर ओ तो definitely यहांब हमको पता चल जाता है कि Riko and Ace में connection तो है लेकिन वो connection father and son वाला नहीं है वो connection है Riko League का, then यार हमको बताया जाता है Riko को एक नया Pokemon मिलने वाला है जो के Spigatito similarly तो मैं पता चल गया होगा, यह hint है Ace के सम का, Ace के सम के साथ भी शुरुवात में episode 1 I choose you में ऐस ही हुआ था, लेकिन Riko जो है पने Pokemon के साथ बहुत को powerful करना चाहती है जैसे कि Ace करना चाहता था and definitely इस episode के ending में हमको बताया गया है suspicious people appear who are looking for the Riko mysterious pendant मतलब Riko के पास mysterious pendant है जो के उसकी grand mother ने दिया है उसके पीछे बहुत साथ बुले लोग आ चुके है तो definitely जो Ace के साथ हुआ था बहुत साथ पीजी ने उसके पर हमला कर दिया था then because उने उसकी जान बचाही थी definitely यहां पर भी कुछ ऐसे ही होने वाला है suspicious people आएंगे बुले लोग आएंगे रिगो के पर हमला करेंगे जो है रिगो की help करेगा लेकिन में दिमाग में दो आउट निकल के आ रहे है यह तो बात होगी समरी में सिर्फो सिर्फ रिगो के बारे में बताया गया है बाकि लोगों को क्या हुआ हमको बता है तीन लोग काफी तरह important role play करने वाले है एक तो यह है Amethanio जो की काफी अच्छा बंदा नहीं लग रहा है बता रहा हूं मैं दूसरा है प्रोफेसर फ्रीज यह क्या करने वाला है एंद तीसरा जो होने वाला है रोई रोई के बारे में हम लोग बात कर चुके है कि यह साय तक episode 2 में हमको देखने कम लेगा इसके उपर एक dedicated episode आएगा लेकिन बाकि जो बदो बंदे है Amethanio एंड यह प्रोफेसर फ्रीज इसी episode का हिस्सा होने वाले है एक गंटे का episode आएग मेरी बंदी रिको के उपर साहिता करेगा उसके help करने वाला है मदद करने वाला है समझे समझे की नहीं तो definitely इस बंदे Amethanio को लेकर मैं थोड़ा सा सोक में हूँ इसका नाम Amethanio क्यों है बाई इसका नाम एंटोनियो न चीए नाम बोलने में इजी लगता है मेरे लिए भी पूरा है यह अच्छा हमला क्यों कर रहा है I don't know वह भी लेवल 5 स्प्रिकाटीटो के उपर लेवल 100 का यह जो पोकेमोन है ना वापस नाम भूल गया इतनी मुश्किल से मैंने इस लेजनरी पोकेमोन का नाम याद क्या था जो भी यह पोकेमोन है एकड़ एटिटूड वाल विलन भी तो हो सकता है यह राइवल है या फिर रिको के साथ ट्रावल करेगा कुछ भी के लिए एक बात मैं कह सकता हूँ यह सोट ओफ एक एंटी हिरो प्ले करने वाला है कभी अच्छा कभी बुरा लाइक पॉल लाइक बेवलेड में काई था उसी के तरह यह क्यारक्टर होने वाला है बता रहा हूँ मेरा यह अभी से फैविट बन चुका है एंड यह तो होगी एपिसोड वन के बारे बात अभी एक और डिटेल है जो इकल आएगी कल वाला वीडियो मिस मत करना पोकेमोन होरीजंस पोकेमोन फेंस सब्सक्राइब कर दो पोकेविस का असर दो ब बाइ बाए